भगवान की ये पिक्चर है, रथ पर सवार हैं और घोड़े खींच रहे हैं रथ को। हमारा शरीर रूपी रथ है और हमारे शरीर रूपी रथ को पाँच घोड़े हाँक रहे हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, द्वेष। पाँच घोड़े, काम, क्रोध, लोभ, मोह। सो काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, ये पाँच घोड़े हमारे रथ को हाँक रहे हैं, खींच रहे हैं। तो ये पाँच घोड़े जो हैं भगा रहे हैं हमारे शरीर रूपी रथ को। और जब एक घोड़ा, पाँचों घोड़े में अलाइनमेंट ना हो, पाँचों घोड़े भगवान की ओर फोकस ना हो, एक घोड़ा एक इंद्रिय कहे मुझे ये करना है, कान कहते हैं मुझे ये सुनना है, आँखें कहती हैं मुझे ये, तो काम, क्रोध, लोभ, मोह अनर्थ हैं जो कहाँ से आते हैं? इंद्रियों से। ये इंद्रियाँ जब इनको चखना चाहती हैं सेंस ऑब्जेक्ट्स को, कान कहते हैं हमें कुछ सुनना है, तो पाँच घोड़े हमारी इंद्रियों के हैं। तो ये पाँच घोड़े जब भागते हैं तो कान कहते हैं मुझे ये सुनना है, आँख कहती है मुझे वो देखना है, जीवा सेंस ऑफ टच कहता है मुझे उसको छूना है। तो ये पाँच घोड़े इंद्रियों के अलग-अलग दिशाओं में भागते हैं, तो उस रथ का तहस नहस हो जाता है। तो जब ये पाँचों इंद्रियाँ मिलकर भगवान की सेवा में फोकस हो जाती हैं तो रथ सही डायरेक्शन में सुचारू रूप से चलता है। तो ये समझना सरल है हमारे लिए कि हमारा रथ जो है, रथ रूपी शरीर जो है, वो भगवान की सेवा के लिए आत्मा को मिला है। इस आत्मा को देह मिली है कि वो भगवान की सेवा करे, भगवान के नाम की सेवा करे। तो जब वो भगवान की सेवा में जुड़ जाती है तो फिर उसे इस संसार में कष्ट नहीं भोगना पड़ेगा।